Nilos Unisex Salon and Academy, opposite Badr Vidyalaya, Vaishali Nagar, Ajmer. International Watches Collection by Minutes to Style, Martindale Bridge, Ajmer. Astron Unisex Salon, Kacheri Road, Ajmer. Salon जो आपको देता है स्टाइल।
आप बताओ क्या हुआ?
12 साल पहले ब्याह हुआ। 12 साल 5 साल पहले मकलावा होया। मकलावा के बाद ससुराल जावा लगी। ससुराल हमेशा मेरे जेठ ने गंदी नज़र, राजेंद्र का भाई ने गंदी नज़र रखता था, खेम सिंह ने हमेशा से गंदी नज़र से देखता था। देखते देखते मैं सहन करती कि ससुराल बराबर मानती कि बाप की बराबर माने से मानती थी। कुछ नहीं बोला घर वाले को, बोलती नहीं की।
फिर क्या किया उसने?
मेरे साथ गंदी नज़र देखता, वो हमेशा देखता था। देखते देखते मैं कुछ नहीं किया।
फोटो वोटो भी खींची क्या?
फोटो बाद में खींची, वो पहले नहीं खींची, हमेशा गंदी नज़र से देखता, बाद में फोटो खींची।
हाँ।
तो बाद में बच्चे को दूध पिला, पलंग पर सोती थी, कमरा के अंदर सोती, तो मेरे जेठ ने आया अंदर, अंदर आया तो दूध फोटो खींच ली, बच्चे को दूध पिला रही, मेरे कपड़ा वपड़ा कुछ नहीं आया मेरे, जैसे मेरे कपड़ा पड़ा ऐसे पड़ा। तो बाद में एकदम मेरे कन्ने बैठ गया फोटो खींच के, फोटो खींच कर बैठा। जैसे मैं एकदम नींद जागी, नींद जागती मैं देखा तो गौर में लुगड़ी को मेरे ऊपर ढक के, शरीर से ढक के पूरे शरीर को ढक लिया, ढक के बैठ गई। ये तो बोला कि तेरी फोटो में साथ ऐसे ऐसे गलत काम नहीं करेगी तू, तो तेरी फोटो नेट पर चढ़ा दूंगा, चढ़ा दूँ। बाहर निकल मैं कमरे के बाहर भागी, बाहर भाग मेरे पति ने फ़ोन किया, पति ने फ़ोन किया तो किया बोला कि मेरे भाई जैसा बोले वैसा ही कर, मेरे भाई घर का मुखिया है, वैसा ही करना।
फिर अब कहाँ पे आए हो?
फिर उसके बाद में भी ऐसे करते गए।
शिकायत दी कहीं?
आस पास शिकायत करी, सासू ने की दी तो किया तेरे को गाली मारेगा पीटेगा ऐसे करे तो मेरी घर की इज्जत है।
पुलिस के पास गए क्या?
नहीं गए पुलिस के पास, बाद में गया, आदेश नहीं गया थाने से।
आज कहाँ पे आए हो? आज कहाँ पे आए हो अभी?
आज तो वकील साहब एसपी साहब का है पैसे निकले।
ठीक ना। मामला कहाँ का है, आज कहाँ पे आए हो?
पूरा मामला ये है कि परिवादिया पुष्कर की रहने वाली है और इसका ससुराल है जो माखुपुरा में है, जो आदर्श नगर थाने के अंतर्गत आता है। इसका विवाह हुआ था 12 साल पहले, तब उम्र में छोटी थी, तो इसका मुकलावा हुआ 5 साल पहले। अभी 5 साल से इसका आना जाना वहाँ चालू हुआ। तो ये जब से वहाँ गई तब से इसका जो जेठ है, इसके पति का बड़ा भाई, वो हमेशा से इस पर गंदी नज़र रखता था। और इसका कहना है कि मैं उसको बाप जैसा मानती थी, इसलिए मैंने कभी ऐसा कभी सोचा ही नहीं कि ये आदमी मेरे साथ ऐसा कर सकता है। उसके बाद धीरे धीरे जब इसने ऐसा कुछ नहीं किया, कोई उसका विरोध नहीं किया, तो इसने लेके और उसके हौसले बढ़ते गए। और उसके बाद उसने एक दिन इसको घर में कमरे में अकेला सोता हुआ देख के, जब ये अपने बच्चे को दूध पिलाना बता रही है, तो इसके कपड़े भी उस टाइम अस्त व्यस्त थे। उस टाइम वो अंदर घुस के और इसकी लुगड़ी खींच ली और इसकी फ़ोटोएँ खींच ली। फ़ोटोएँ खींचने के बाद उसने जब जाके बैठा तो ये उठी, बोले ये कौन आया मेरे पास। जब ये उठी तो इसका कहना है कि उठने के बाद उसने उसको फ़ोटोएँ दिखाई और बोला कि अगर ये मेरे पास ऐसी फ़ोटोएँ हैं तेरी जो तेरी इज्जत ख़राब कर सकती है, अगर मेरे साथ गलत संबंध नहीं बनाएगी तो हम तेरे साथ तेरी इज्जत ख़राब कर देंगे और ये फ़ोटोएँ नेट पे डाल देंगे। तो ये घबरा गई, बाहर गई। बाहर जाके ये क्या कर सकती है अपने, इसने जाके अपने पति को बोला, अपनी सास को शिकायत करी, तो उन लोगों ने भी मार कूट के इसको और पीयर भेज दिया। पीयर भेज के, हाँ जी नहीं, थाने पे इन्होंने आदर्श नगर थाने में एक पहले शिकायत दी थी।
थाने पे कोई शिकायत हुई?
तो इसका जो जेठ है वो प्रभावशाली आदमी है और उसका कहना है कि मैं सरकार में हूँ और सरकारी मेरी है, तो तुम मेरा कुछ भी नहीं कर सकते। तो एक शिकायत इन्होंने अभी महीने भर पहले यहाँ पर भी दी थी पुष्कर थाने के अंदर, उस पर भी कोई कार्रवाई नहीं हुई। आदर्श नगर में भी कोई कार्रवाई नहीं हुई और झूठे मुकदमे और लगा दिए इस पर एक दो।
अब क्या स्थिति?
अब स्थिति ये है कि घर वालों ने भी समझाया, उसके घर वालों ने भी समझाया, इसको वापस भेज दिया वहाँ पे। बोले कोई बात नहीं है, घर की मामला है और तेरे को जीवन तो इसी के साथ बिताना पड़ेगा और तेरे पास कोई रास्ता नहीं है, तो तू वापस जा, उसके साथ रह। तो नहीं, एसपी के पास तो हम आ जाएँ, इससे पहले कभी नहीं आए।
एसपी के पास आए?
इससे पहले एक बार जब शिकायत करी थी आदर्श नगर थाने पे, तो उन्होंने थाने के अंदर तो सारी बातें कबूल कर ली, बोले हाँ ठीक है, इसको अलग से घर दे देंगे जहाँ इसका जेठ नहीं रहेगा, दोनों पति पत्नी अलग से रहे, इनको पैसा दे देंगे और दोनों पति पत्नी आराम से रह सकते हैं। लेकिन जैसे ही थाने से बाहर आए, आके मुकर गए। फिर वहाँ के जो इनके प्रभावशाली लोग थे समाज के, उन्होंने जिन्होंने राजीनामा कराया था और इतनी बात जिनके सामने हुई थी कि अब ये आपका पति आपको अलग से रखेगा और आप सेफ रहोगे, आपकी इज्जत पे कोई आँच नहीं आएगी, उन लोगों ने उनको घर वालों को मारा पीटी भी करी, लेकिन उसका कोई मतलब नहीं, इसकी जो समस्या थी उसका निस्तारण नहीं हो पाया।
आज एसपी से आप मुलाकात?
आज एसपी से मुलाकात करने अपनी फरियाद लेकर के ही आए हैं कि दो बार ये कोशिश कर चुके हैं पुष्कर थाने के अंदर, आदर्श नगर थाने के अंदर, ना तो इनका मुकदमा दर्ज हो पा रहा है और ना उस पर कोई कार्रवाई हो पा रही है। और इससे उसके जो जेठ है उसके हौसले इतने बढ़ते जा रहे हैं कि वो बिल्कुल डरने का नाम ही नहीं है। वो कहते तू कुछ कर ही नहीं सकती मेरा, तो तू कुछ भी कर ले और इसका घर ख़राब हो रहा है।
नाम?
मेरा नाम सुरेंद्र सिंह एडवोकेट।